नमस्कार viewers, cookwithreena channel में रीना मुखर्जी आप सबका स्वागत करती है। जो मेरे ऑलरेडी सब्सक्राइबर्स हैं उनको मेरा धन्यवाद, और जो आज पहली बार मुझे देख रहे हैं उन सबको मेरा नमस्कार प्यार भरा। और मैं आप सबसे गुजारिश करूंगी इस वीडियो को देखें, इसको लाइक करें और फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज मैं आ गई हूँ पंजाब। आज वैलेंटाइंस डे है और नॉर्थ इंडिया की, स्पेशली पंजाब की एक पॉपुलर रेसिपी, सबसे पॉपुलर रेसिपी Amritsari Pindi Chole, उसके साथ भटूरे। छोले भटूरे तो नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है, तो क्यों ना इसको आप घर में बनाएं। ये देखिए कितने बढ़िया भटूरे घर पे ही बन गए हैं। आप ऐसा बिल्कुल ना सोचें कि ये बाज़ार से ही खरीदना है। और ये छोले पिंडी छोले बनाने की तो रेसिपी मैंने पहले ही डाल दी है, आप उसको देखिए। और आज ये भटूरे बनाने की रेसिपी देख के आप घर पे ही बनाएं। ये देखिए कितनी फूली फूली सॉफ्ट और मज़ेदार दिख रही है। साथ में अचार, प्याज, मिर्ची सब डाल के ये कितनी बढ़िया थाली लग रही है। तो व्यूअर्स, ये पूरा वीडियो आप देखें और ज़रूर जानें ये भटूरे आप कैसे बना सकते हैं। और छोले का भी वीडियो देखें और साथ में छोले में डालने वाला मसाला जो है वो भी देखें। तो इसको बनाने की विधि मैं आपसे शेयर करती हूँ। ये मैंने दो कप मैदा ले लिया है, उसमें मैंने one fourth teaspoon baking soda डाला, one fourth teaspoon baking powder और थोड़ा सा नमक। आ, इसको हम बिना खमीर के ही बनाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप इसको खमीर से ही बनाएं। इस तरह से सोडा डाल के हम इसको एक लचीला मैदा गूंद के हम भटूरे बनाएंगे। और ये जान लीजिए, भटूरे बनाने का सबसे बड़ा जो राज है वो है इसका मैदा को गूंदना। ये गूंदना बहुत ज़रूरी है, जो प्रोपोर्शन है बहुत ज़रूरी है। इसमें दो टेबलस्पून मैंने दही के डाल दिए हैं। ये दही डाल के आप इसको एक बार फिर से मिला लीजिए, अच्छी तरह से मसल लीजिए। और फिर इसमें हम पानी जो है ठंडा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, लेकिन गर्म भी नहीं होना चाहिए, बस नॉर्मल टेम्परेचर का थोड़ा सा गुनगुना सा हो तो उतना ही पानी डाल के आप इसको गूंदिए। शुरू शुरू में आपके हाथ में ये चिपकेगा, बहुत ज़्यादा स्टिकी रहेगा, लेकिन यही इसकी आ, आ, इसका नेचर है मैदा का। शुरू में पानी डालते ही ये ऐसे हो जाता है, लेकिन धीरे धीरे आप इसको गूंदते रहेंगे तो ये आपके वश में आ जाएगा। इसके लिए मैंने एक कप पानी लिया था, उसमें मैंने थोड़ा पानी पहले डाला था, अब दोबारा थोड़ा और डाला।
इसको आप एकदम से पूरा पानी ना डालिए, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालिए। ये देखिए कैसे उंगलियों में चिपक रहा है। ये ऐसे ही होगा शुरू में, आपको ये गूंदते गूंदते ही ये सही आपके काबू में आएगा और ये बिल्कुल लचीला सॉफ्ट बन जाएगा। और इसमें ये देखिए, इसको आप गूंदते रहिए, उंगलियों के बीच में से निकालिए इसको इस तरह से दबा दबा के, और आपने आपके जो पाम का जो हील है उससे भी आप इसको दबा के आगे पीछे करके आपने गूंदना है। इसको आप इसके बाद एक किसी चॉपिंग बोर्ड के ऊपर लिया है या आप किचन टॉप के ऊपर भी थोड़ा मैदा छिड़क के फिर उसको आप गूंदिए, गोल घुमा के आगे पीछे करके आपने इसको गूंदते रहना है। ये कम से कम 10-15 मिनट तक आपको इस तरह से गूंदना है, काफ़ी अच्छी तरह से। मैंने इसको काफ़ी टाइम तक दिखाया है ताकि एडिट नहीं किया कि आपको पता चले कि हर स्टेज में ये कैसा दिखेगा, इसी से आपको पता चलेगा। अब देखिए ये थोड़ा काबू में आ गया है, अब हाथ में इतना चिपक नहीं रहा है। पहले के से ही जो चिपका हुआ था मेरी उंगली में ये वही है। अब सूखा मैदा डालने के बाद ये थोड़ा और काबू में आया है। इसमें थोड़ी जो चिपकने का जो पहले एक बार बार चिपक रहा था वैसे नहीं हो रहा है। अब इसमें इस स्टेज में आपने इसमें तेल लगा देना है, क्योंकि अब इसको हम करेंगे रेस्ट, रेस्ट में डाल देंगे तो ताकि ये सूख ना जाए, इसलिए पूरे सरफेस पे इसके अच्छी तरह से आप तेल लगा लीजिए। लगा के इसको घुमा के एक गोल आकार दे के तब इसको ढक के रख दीजिए कम से कम दो से तीन घंटा। तीन घंटे बाद आप, सर्दियों में और भी ज़्यादा लग जाता है, अभी तो ठंड का टाइम है, लेकिन गर्मियों में कई बारी ये दो घंटे में भी तैयार हो जाता है। इसको एक बार फिर आप सरफेस पे सूखा आटा डाल के दोनों हाथों के सहायता से इसको आगे पीछे करके आप इसको गूंदते रहिए। अब देखिए मेरी उंगली में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। ये स्टेज है कि ये काफ़ी बन चुका है, इसमें काफ़ी इलास्टिसिटी आ गई है। तो इसको और अच्छी तरह से बिल्कुल मुलायम होने तक आपने इसको गूंदते रहना है। और ये जान लीजिए गूंदने में ही इसका राज है। जितनी अच्छी तरह से ये गूंदेगा, जब आप इसके भटूरे बनाएंगे तो बड़ी अच्छी तरह से ये फूलेंगे और सॉफ्ट भी होंगे, ये सख्त नहीं होंगे। ठंडे होने के बाद भी ये टाइट नहीं होंगे, आप इसको आराम से खा सकोगे। वैसे तो ये गर्म ही अच्छे लगते हैं। अब इसके आप बराबर साइज़ के पेड़े काट लीजिए। मैं आपको अभी तीन चार पेड़े काट के उनको बना के मैं दिखाती हूँ। और इसी तरह से आपने बाकी सारों को भी बना लेना है। इस तरह से आपने पेटे पेड़े काटने हैं। फिर दोनों हाथ के पाम के बीच में रख के इसको अच्छी तरह से गोल आकार दीजिए। ये बिल्कुल सीमलेस होना चाहिए, ये बिल्कुल फटा फटा नहीं होना चाहिए। इसको पाम के बीच में रख के या सरफेस के ऊपर रख के इसको अच्छी तरह से घुमाइए और बिल्कुल नरम, मज़ेदार, मुलायम शेप दे दीजिए। अब इसको थोड़ा सूखे आटे में लगा के इसको अब हम बेलेंगे। बेलने से पहले आपकी मर्ज़ी है, इसके अंदर आप हरा धनिया या फिर आ, पनीर कुछ भी स्टफिंग कर सकते हैं या प्लेन भी बना सकते हैं, जैसे आपकी इच्छा। अब मैं इसमें थोड़ा आ, हरा धनिया डाल के दिखाती हूँ। धनिया बिल्कुल सूखा होना चाहिए, नहीं तो इसमें पानी होगा तो ये बेलते हुए फट जाएगा और आपका जो भटूरा है फूलेगा नहीं। इसको सभी में इस तरह से भर के जो भी आपने स्टफिंग देनी है उसको भर के आप गोले बना के रख लीजिए। फिर आप तेल गरम करिए और एक एक करके बेलिए और उसको तलिए। यही तरीका है। तो आप ये देखिए, मैं दो तीन आपको इस तरह से भर के दिखा देती हूँ। और ये जब भरेंगे तो इसका मुंह अच्छी तरह से सील हो जाना चाहिए कि ऐसा ना हो कि आप बेलने लगे और ये फट जाए। तो अच्छी तरह से इसको सील करके अब इसमें तेल लगा लीजिए। आप इसे आटे से नहीं गूंद बेलना है, तेल से बेलना है। आटे से भी बेल सकते हैं, लेकिन इससे आपका तेल बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, क्योंकि सूखा आटा तेल में गिर गिर के तेल बिल्कुल बहुत जल्दी काला हो जाएगा। तो और इसलिए इसको हमेशा तेल से ही बेलिए। आप इसको गोल आकार दीजिए या ओवल शेप दीजिए, ये आपकी मर्ज़ी है। किसी भी आकार में आप बना सकते हैं। भटूरे के का शेप ऐसे लंबाई में ही होता है, थोड़ा ओवल शेप तो मैं वही शेप दे रही हूँ, लेकिन ये गोल में भी बनते हैं, गोल में भी बहुत अच्छे बनते हैं भटूरे। पूरी टाइप के जो भटूरे हैं वो भी फूले तो शेप कोई भी हो, टेस्ट तो आपका वही आएगा जो भटूरे का होता है। तो इसको मैं और भी एक और आगे एक आधा बेल के आपको दिखाती हूँ। वहाँ मैंने तेल चढ़ा दिया है, तेल गरम हो रहा है। तेल की हम टेस्टिंग करके फिर हम इसको फ्राई करेंगे। तेल आपने काफ़ी गरम कर लेना है, उसके बाद टेम्परेचर कम कर देना है। उसको मीडियम आंच में आपने भर तलने हैं, नहीं तो जैसे ही आप तेल में डालेंगे ये बिल्कुल लाल हो जाएगा और एकदम से फूल तो जाएगा, लाल हो जाएगा और अंदर से कच्चा रहने की संभावना होती है। इसलिए आपने तेल को गरम करके फिर थोड़ा ठंडा कर देना है। इसमें थोड़ा सा मैंने एक गोला डाल के चेक कर रही हूँ कि तेल गरम हुआ है कि नहीं। ये देखिए, ये तैर के ऊपर आ गया, इसका मतलब तेल हमारा तैयार है। अब मैंने इसमें एक भटूरा डाल दिया। अब आपने क्या करना है, जो छन्नी है उससे तो हल्के हल्के दबाना है। एक तरफ दबाएंगे तो देखेंगे दूसरी तरफ फूल रहा है। जहाँ फूला साइड है उसको आप थोड़े हल्के हल्के दबाइए, उसी से एयर भरती रहेगी और पूरा भटूरा आपका फूल जाएगा। ज़रूरी नहीं है एक ही तरफ सारा फूले, आप इसको जब पलटेंगे तब भी फूलेगा। ये देखिए काफ़ी फूल गया है। ये देखिए अब मैंने पलट दिया, अब ये फूल के कुप्पा हो गया है, दोनों तरफ से अच्छी तरह से ये फूल गया है और इसमें थोड़ा रंग भी आ गया है। बिल्कुल बाजारी भटूरे जैसे बनते हैं वैसे ही लग रहा है, है कि नहीं? तो व्यूअर्स, आप मेरा वीडियो ज़रूर देखें और सीख लीजिए किस तरह से आपने ऐसे फूले फूले भटूरे बनाने बनाने हैं। ये देखिए एक मैंने और डाला। <clears throat> इसको देखिए मैंने थोड़ी शेप दूसरी दे दी थी, कोई भी शेप बनाइए। और ये देखिए कैसे फूल रहा है, वाह वाह वाह, देखिए कैसे फूल गया, बिल्कुल पूरी जैसे फूल गई। और इसी तरह से आपने हर भटूरे को तल लेना है और फिर आप इसको मज़ेदार जायकेदार छोले के साथ सर्व करिए। साथ में आलू बॉयल करें, उसको फिर थोड़ा सा मसाले से, छोले मसाला से फ्राई करें और अचार प्याज के साथ इसको सर्व करें। ये देखिए मैंने दिखा दिया कैसे सर्व करना है। छोले कितने मज़ेदार लग रहे हैं वो भी जानिए कैसे बनाना है। और साथ में प्याज, सब्जियों का अचार, मिर्ची, ये सब सभी के साथ इसको आप सर्व करें। बहुत ही मज़ेदार और कोई विश्वास ही नहीं करेगा कि ये आपने घर में बनाए हैं। तो व्यूअर्स, आपको आज की मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। आप इसको ज़रूर बनाइए और अपने जो एक्सपीरियंस है वो मुझे शेयर करिए और अपना कमेंट ज़रूर करिए और मेरा चैनल cookwithreena ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, फिर मैं एक और रेसिपी लेके हाजिर होंगी। धन्यवाद।